हेलो फ्रेंड्स, मैं गौतम। मैं आज आपको MicroSoftFrontPage के अंदर ये बताऊंगा कैसे आप अपना वेबसाइट के लिए SCROLLING TEXT कैसे बनाएंगे, कैसे क्रिएट करेंगे। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ SCROLLING TEXT होता क्या है। जैसे कि आप देख सकते हैं मोजिला फायरफॉक्स का पेज है, ये देखिए SCROLLING TEXT, ये स्क्रॉल हो रहा है, ये चल रहा है। इस तरह का टेक्स्ट आप अपने वेबसाइट के लिए कैसे डिज़ाइन करेंगे, कैसे क्रिएट करेंगे, ये मैं आपको बताऊंगा आज। इस तरह का SCROLLING TEXT Microsoft FrontPage 2000 के अंदर। प्रोसेस सबका सेम है, चाहे लेटेस्ट वर्जन हो चाहे ओल्ड वर्जन हो, सबका प्रोसेस प्राइस सेम ही रहता है। इस तरह का टेक्स्ट मैं आपको बताऊंगा कैसे आप SCROLLING TEXT बनाएंगे MicroSoftFrontPage 2000 के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं MicroSoftFrontPage। स्टार्ट में जाएं प्रोग्राम्स, उसके बाद MicroSoftFrontPage क्लिक करें। ये मेरा MicroSoftFrontPage, ये पहला पेज ओपन हो गया। आपको क्या करना है, पहले मैं आपको बताता हूँ कैसे पेज लेंगे, उसके बाद उस पर कैसे SCROLLING TEXT आप कैसे क्रिएट करेंगे, ये मैं आपको बता रहा हूँ। तो फाइल में जाएं, फाइल में जाने के बाद न्यू, न्यू के बाद पेज, पेज पे क्लिक करें। यहाँ से कोई सा भी एक पेज चूज करें जो आपको अच्छा लगे। सपोज यहाँ से कोई सा भी एक अच्छा सा पेज आप अपने डिज़ाइन के अनुसार चूज़ कर लें। जैसे मैंने ये पेज चूज़ किया, नैरो लेफ्ट अलाइन बॉडी, उसको ओके कर दें। करने के बाद जिस जगह आप स्क्रॉल पुट करना चाहते हैं SCROLLING TEXT, सपोज मैं ये जैसा कि पेज हेडिंग आप देना चाहते हैं, जैसे मैं हेडिंग दे दिया it's my site, S I T site दे दिया मैंने। उसके बाद सपोज मैं चाहता हूँ कि इस टेक्स्ट मेरा इस जगह पे स्क्रॉल करे, तो यहाँ पे कर्सर रखें आप जिस जगह आपको स्क्रॉल, SCROLLING TEXT लाना है। आप सपोज यहाँ लाना है मुझे, तो क्या करना होगा, उसके बाद आप क्या करें, इंसर्ट में जाएं, यहाँ पे देखें कंपोनेंट, कंपोनेंट लिखा होगा। इंसर्ट के अंदर एक ऑप्शन है कंपोनेंट, कंपोनेंट के अंदर देखें मर्क्यूई लिखा होगा, मर्क्यूई, इस पे क्लिक करें। करने के बाद यहाँ पे मर्क्यूई प्रॉपर्टीज आ जाएगा, मर्क्यूई प्रॉपर्टीज का एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। देखिए यहाँ पे टेक्स्ट और यहाँ पे देखिए कर्सर ब्लिंक कर रहा है। यहाँ पे आपको क्या करना है, टेक्स्ट टाइप करना है। जैसे मैंने लिख दिया थैंक्स वॉचिंग कर दिया। यहाँ पे डायरेक्शन है फ्रॉम लेफ्ट राइट, मुझे लेफ्ट की तरफ से लाना है। डिले 90 रहने दे, अमाउंट 6 रहने दे। यहाँ पे देखिए बिहेवियर स्क्रॉल लिखा हुआ है, एक स्लाइड है, अल्टरनेट। आपको क्या करना है, स्क्रॉल करना है और यहाँ पे align text with text top रहने दीजिए। साइज अगर इंक्रीज करना है तो इंक्रीज कीजिए, अदरवाइज रिपीट कॉन्टीन्यूसली अगर ऑन नहीं एक्टिवेट तो इस पर क्लिक कर दें। उसके बाद बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड कलर आप चेंज कर सकते हैं। सपोज मैंने ये ग्रीन कलर दे दिया, उसके बाद ओके कर दें। ओके कर दिया मैंने। अब इसे क्या करें, जैसे नॉर्मल है, नीचे देखेंगे नॉर्मल है, प्रीव्यू है, प्रीव्यू में क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई देगा। ये देख सकते हैं आप, ये टेक्स्ट मेरा स्क्रॉल हो रहा है पेज के अंदर। ये ये आप देख सकते हैं। वापस अगर आप चाहते हैं कि नीचे अगर इस तरह स्क्रोलिंग टेक्स्ट आप देना चाहते हैं तो क्या करें, फिर नॉर्मल में जाएँ, नीचे में नॉर्मल में, और जिस जगह लाना चाहते हैं, सपोज इस जगह नीचे मैं कर्सर क्लिक किया, यहाँ कर्सर आ गया। उसके बाद आपको क्या करना है, इंसर्ट में जाना है, फिर से देख लें, इंसर्ट में जाएँ, उसके बाद आप कंपोनेंट में आएँ, उसके बाद मर्क्यू ई, मर्क्यू ई पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट आप लिख दें, watch my next next tutorial tutorials, और उसी तरह टेक्स्ट यहाँ पे टाइप कर दें। उसके बाद डायरेक्शन है लेफ्ट कर दें, राइट से भी कर सकते हैं, राइट अगर करना चाहते हैं तो राइट पुट कर दीजिए। यहाँ पे बिहेवियर स्क्रॉल रहने दें, यहाँ पे अलाइन विद टेक्स्ट कर दें, यहाँ पे मिडिल बॉटम जो करना है आप सब बॉटम कर दिया मैंने। उसके बाद यहाँ पे रिपीट कॉन्टीन्यूसली, यहाँ पे बैकग्राउंड कलर आपको चेंज करना है तो चेंज कर दें, येलो कर दिया मैंने, ओके कर दें। ये देखिए अब इसको देखना है, एक तो मैंने यहाँ लेफ्ट से किया, एक तो राइट से किया, प्रीव्यू, ये देखिए राइट से स्क्रॉल हो रहा है, ये देखिए नीचे राइट से स्क्रॉल हो रहा है मेरा टेक्स्ट। यहाँ देखिए लेफ्ट से स्क्रॉल हो रहा था ऊपर, मैंने जो बताया था आपको, ये लेफ्ट से हो रहा है, नीचे में राइट से हो रहा है। अगर सपोज अगर आप देखना चाहते हैं कि ये मोजिला फायरफॉक्स या जो भी आपके पास ये है वेब ब्राउज़र है, उसके अंदर कैसा लगेगा, तो आप क्या करें, नॉर्मल में जाएं, उसके बाद क्या करें, फाइल, फाइल में जाने के बाद यहाँ पे देखें preview in browser, preview in browser, इस पर क्लिक करें। वहाँ पे दो ऑप्शंस आएगा, डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र ऐड भी कर सकते हैं। मैंने किया माइक्रोसॉफ्ट इंटरनेट एक्सप्लोरर पे कर दें, प्रीव्यू कर दें, यहाँ पे सेव करने बोलेगा, यस कर दें, यहाँ पे एक नाम दे दें, इट्स माई साइट करके जो भी नाम देने देना चाहते हैं दे दीजिए। उसके बाद सेव कर दें, सेव एम्बेडेड फाइल ओके कर दें। ये देखिए आप मेरा माइक्रोसॉफ्ट इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन हो गया, ये आप देख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग जो पहले मैंने बताया था। नीचे देखिए वॉच माई नेक्स्ट ट्यूटोरियल्स, ये स्क्रॉल हो रहा है, ये आप देख सकते हैं, स्क्रॉल हो रहा है ऊपर, ये राइट से हो रहा है, ये देखिए ये ये आप देख सकते हैं, ये कॉन्टीन्यूसली चलता रहेगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कैसे हम स्क्रॉलिंग टेक्स्ट अपने वेबसाइट या वेब पेज के लिए कैसे क्रिएट करते हैं। Thank you for watching.